Hi everyone, this is Nitin Sehrawat. कैसे हैं आप सब? तो हम national income के numericals कर रहे थे। national income को कैलकुलेट करने के तीन मेथड्स होते हैं। पहला income method, दूसरा expenditure method and the third one is value added method. तो आज हम बात करने वाले हैं income method के बारे में। ये सेकंड वीडियो है। अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी है जिसमें हमने basic फॉर्मुलेस डिस्कस की हैं एंड उसके अलावा basic numericals डिस्कस की हैं, अगर वो नहीं देखी है आपने तो प्लीज़ उसको देख लेना। अगर नहीं देखोगे तो भैया आज की वीडियो समझ नहीं आएगी। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो स्टार्ट करते हैं income method. ठीक है, पहले समझेंगे ये है क्या, उसके जो फॉर्मूला है एक वो समझेंगे। ठीक है, एंड then basic से लेके बिल्कुल हायर लेवल के क्वेश्चंस हम करने वाले हैं। जो जो टाइप पेपर में पूछी जाती है हर एक टाइप हम कवर करेंगे। तो कृपया करके पेन एंड नोटबुक निकाल लो और मेरे साथ हेडिंग डालेंगे क्या, income method. हेडिंग क्या डालेंगे, income method. अच्छा, income method. इस income method से निकलता क्या है? इस income method से आपका निकलता है एन डी पी एफ सी। हाँ जी, क्या निकलता है? एन डी पी एफ सी निकलता है। इस एन डी पी एफ सी की फुल फॉर्म क्या होती है? Net domestic product at factor cost. अब यहाँ पर इसके नाम में डोमेस्टिक आ रहा है तो इसको हम क्या बोल देते हैं? डोमेस्टिक इनकम भी बोल देते हैं। क्या बोलते हैं सर? Domestic income. तो आपसे पूछेगा कोई डोमेस्टिक इनकम का सिंबल क्या है, तो एन डी पी एफ सी ही है। ठीक है, अब income method को कुछ और प्यारे प्यारे नामों से भी जाना जाता है, तो उसको डिस्कस करते हैं। ठीक है, income method को दो और नाम से जाना जाता है। पहला नाम फैक्टर पेमेंट मेथड। पहला नाम क्या है सर? Factor payment method. सभी बोलेंगे क्या नाम है? Factor payment method. अच्छा, जोर से बोलेंगे क्या नाम है? Factor payment method. सारे बोलेंगे फैक्टर पेमेंट मेथड। ठीक है, दूसरा नाम इसको किसके नाम से जानते हैं? Distributive share method. Distributive share method. अच्छा, तो ये दो नाम अलग हो गए हैं जो आपने आपने नहीं पढ़ा हुआ हो सकता है। तो पहला नाम क्या है? Factor payment method and second one is distributive share method. अच्छा सर, तो हमने देख लिया income method का सिंबल, income method से निकलता क्या है? एन डी पी एफ सी निकलती है। इस एन डी पी एफ सी को एक और नाम से जानते हैं, डोमेस्टिक इनकम से। income method को दो और अलग नाम से जानते हैं, जिसको हम कहते हैं factor payment method and the second one is distributive share method. अब बात करते हैं इस एन डी पी एफ सी को निकालने का फॉर्मूला क्या है, वो डिस्कस करते हैं। उससे पहले मैं थोड़ा सा इसको इरेज करता हूँ। I hope आपने चीज़ों को नोट कर लिया होगा। तो इसको थोड़ा सा इरेज कर दे, थोड़ा स्पेस चाहिए होगा हमें। ठीक है, तो यहाँ पे लिख दें, इससे निकलेगा क्या, एन डी पी एफ सी। अब एन डी पी एफ सी निकालने के लिए तीन कंपोनेंट्स होते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। पहला कंपोनेंट है compensation, compensation of employees.
second one is mixed income, third one is क्या होगा, ऑपरेटिंग सरप्लस। एनडीपीएफसी को निकालने के लिए तीन कंपोनेंट्स होते हैं, compensation of employees, mixed income and third one is operating surplus. अच्छा, अगर मैं इन तीनों को प्लस कर देता हूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एनडीपीएफसी आ जाएगा। बात ही समझ, अगर मैं इन तीनों को प्लस कर देता हूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एनडीपीएफसी आ जाएगा। अब एक एक करके डिस्कस करते हैं ये होता क्या है। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ का मतलब होता है कि एम्प्लॉयज़ ने कोई ना कोई अपनी सर्विस दी होगी अपने एम्प्लॉयर को, एम्प्लॉयर जो उसको पैसा देता है उस सर्विसेज के बदले, एम्प्लॉयर जो अपनी एम्प्लॉयज़ को पैसा देता है उस सर्विसेज के बदले, उसको हम कहते हैं कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़। तो पहला पैसा, पैसा किस तरीके से दे सकता है तो लिखेंगे वो, पहले का नाम है वेजेस एंड सैलरीज। तो भैया जो सर्विस दी है एम्प्लॉयज़ ने अपने एम्प्लॉयर को, तो एम्प्लॉयर क्या दे सकता है, उसको तनख्वाह दे सकता है। अच्छा, इस वेजेस एंड सैलरी में आता क्या है ये भी लिख लेते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है पर फिर लिखना पड़ेगा, आइडिया होना चाहिए क्या क्या होता है। कभी कभी पेपर में क्या पता आ जाए तो हमें फिर करना पड़ेगा उस हिसाब से। तो आप कह सकते हो इसमें आपका हो सकता है सैलरीज तो हो गई, अब मैंने लिखवाई दिया ऊपर। आप कह सकते हो और इसमें कमीशन हो सकता है, इसके अलावा बोनस हो सकता है, ठीक है, ये सारी। इसके अलावा लिखना चाहो तो एक डियरनेस अलाउंस भी हो सकता है, इसको महंगाई भत्ता कहते हैं हिंदी में, ठीक है। तो पहला क्या हो गया, वेजेस एंड सैलरीज। दूसरे की बात करते हैं, सेकंड क्या है, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज का component, employers, employers contributed in, contributed in social security scheme, employer contributed in social security scheme. अब एम्प्लॉयर भी कुछ ना कुछ अपनी तरफ से सिक्योरिटीज में कुछ पैसा जमा करता है, कंट्रीब्यूट करता है। जैसे अब कहोगे एग्जांपल प्रोविडेंट फंड का नाम सुना है? हाँ जी, प्रोविडेंट फंड। अच्छा, उसके अलावा रिटायरमेंट पेंशन का नाम सुना है? अच्छी, पेंशन के लिए भी अपनी तरफ से कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करता है, ठीक है। ग्रेचुटी का नाम सुना है? नहीं सुना होगा, कोई बात नहीं, अब लिख लो ग्रेचुटी। ग्रेचुटी का मतलब होता है कि मान लेते हैं तीस पैंतीस साल जब एक एम्प्लॉय अपनी कंपनी में काम कर लेता है, ठीक है, तो उसको जब वो कंपनी छोड़कर जाते तो उसको कुछ ना कुछ पैसा मिलता है, उसको हम क्या कहते हैं, ग्रेचुटी मिल कहते हैं, ठीक है। जब वो अपने तीस से पैंतीस साल नौकरी करने के बाद जब कंपनी को छोड़ता है तो उसको कुछ पैसा मिलता है, उसको हम क्या कहते हैं, ग्रेचुटी कहते हैं। अच्छा, तो employer contributed in social security scheme आ गया, प्रोविडेंट फंड हो सकता है, रिटायरमेंट पेंशन हो सकता है, ग्रेचुटी हो सकता है, बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं। यहाँ पर एम्प्लॉयर ही क्यों आया है, एम्प्लॉय क्यों नहीं आया, जल्दी से जवाब दो मेरे को।
यहाँ पे एम्प्लॉयर ही क्यों है, एम्प्लॉय क्यों नहीं है? मुझे इस बात का जवाब चाहिए। देखो अगर मैं लिखूं employee contributed in social security scheme, employee contribute कैसे करेगा? अपनी सैलरी में से तो करेगा, कुछ ना कुछ जो कंट्रीब्यूट करेगा एम्प्लॉय तो किससे करेगा? अपनी सैलरी से करेगा, और उस सैलरी में ऑलरेडी यहाँ पर ले चुका हूँ वेजेस एंड सैलरी में, इसलिए employee contribute in social security scheme नहीं आता है, इस बात का याद रखना। तो इसलिए हम बस क्या लेते हैं, एम्प्लॉयर ही लेते हैं, बात याद रखना। अच्छा सर, तीसरा क्या हो सकता है? आप कहोगे तीसरा wages and salaries in kind, या मैं इससे कह सकता हूं पेमेंट इन काइंड के नाम से भी कह सकता हूं। पैसे के अलावा उसको कुछ और भी मिल सकता है। क्या क्या मिल सकता है? आप कह सकते हो भैया फ्री की गाड़ी मिल गई, फ्री कार मिल गई, अच्छा ठीक है, रेंट फ्री हाउस मिल गया, अरे वाह ये भी बहुत बढ़िया हो गया। हो सकता है अब जब आप कंपनी ज्वाइन करोगे तो एक एम्प्लॉयर अपनी तरफ से आपका इंश्योरेंस कराता है और आपके पेरेंट्स का भी, तो वो भी इसी में आ जाएगा। आप कह दोगे क्या भाई मेडिकल, फ्री मेडिकल फैसिलिटीज़ यहाँ पर हो गई, ठीक है, एजुकेशन फैसिलिटीज़ भी हो गई है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। तो ये चीज़ें होगी। नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स आते हैं इस चीज़ में जो पैसे के अलावा आपको मिलते हैं, जैसे फ्री कार हो गया, फ्री हाउस फैसिलिटीज़ हो गई या मेडिकल फैसिलिटीज़ हो गई, ये चीज़ें आती हैं। तो आपने क्या जाना, कंपेंसेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ में तीन चीज़ें आती हैं, मेरे साथ बोलेंगे और सारे मिलकर बोलेंगे। क्या क्या आता है? वेजेज एंड सैलरी आती है। सेकंड वन इज, बोलो आप, मेरे को आवाज़ नहीं आ रही है तुम्हारी, हाँ बोलना अब क्या आता है दूसरा, employer contributed in social security scheme हो गया। And the third one is wages and salary in kind, या मैं कह सकता हूँ पेमेंट इन काइंड हो गया। इतनी बात आई है नहीं आई समझ? अच्छा ठीक है, देखो अगर पेपर में आपको कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज दिया होगा तो इन चीज़ों को इग्नोर करना है, इनको देखना ही नहीं है, इनको भूल जाने की ऐसी कोई चीज़ भी होती है ज़िंदगी में, ठीक है। अगर कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज नहीं दिया है तो आप क्या करोगे, फिर आपको पेपर में ये सब दिया होगा तो आप कहोगे इसको, इसको और मैं थर्ड वाले को प्लस करके मेरे पास क्या आ जाएगा, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज आ जाएगा। मैं दोबारा बोलता हूँ, अगर आपको पेपर में कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज दिया हुआ है तो आपको नीचे वाली चीज़ों को इग्नोर करना है। अगर ये नहीं दिया हुआ है तो फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड तीनों को प्लस करके आपके पास क्या आ जाएगा, कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉयज आ जाएगा। अच्छा सर, सेकंड में बात करते हैं मिक्स्ड इनकम। सेकंड में क्या बात करें, मिक्स्ड इनकम। मिक्स्ड इनकम का मतलब क्या होता है कि जो सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन होते हैं या जिनका खुद का बिजनेसेस होते हैं, उनकी जो इनकम होती है वो इस कैटेगरी में फॉल करती है। कौन सी कैटेगरी? मिक्स्ड इनकम। बात आई है नहीं है समझ? अच्छा, इसका कोई किसी के साथ रिलेशनशिप नहीं है, इसलिए इससे कोई कंपोनेंट नहीं है, इससे कोई फैक्टर नहीं है। बहुत बढ़िया। Third one is operating surplus. Operating surplus में चार चीजें होती हैं, समझेंगे आराम से। रेंट, Second one is royalty, third interest and fourth one is profit. अच्छा सर, ठीक है। अच्छा भैया, ऑपरेटिंग सरप्लस में चार चीज़ें होती है, rent, royalty, interest and fourth one is profit. ये सारी चीज़ें आपको पता है। रॉयल्टी का मतलब क्या होता है? रॉयल्टी का मतलब होता है कि जब इंसान अपना कोई एसेट दूसरे इंसान को देता है या अपने पेटेंट का यूज़ किसी दूसरे इंसान को देता है और वो इंसान उस पेटेंट के यूज़ के बदले में आपको कुछ पैसा देता है, उसको हम रॉयल्टी कहते हैं। समझ नहीं आएगा, समझेंगे। मान लेते कि आप एक ऑथर हो, ठीक है, मैंने आपको ऑथर बना दिया है, आपने एक किताब लिख दी आज, how to impress anyone in a second. अरे वाह, बहुत बढ़िया टाइटल है, आपने लिख दी। अब उस किताब को छपवाने के लिए आप किसी ना किसी पब्लिशर के पास जाओगे। अच्छा, किसी पब्लिशर के पास चले गए। अब वो पब्लिशर क्या करेगा, सारी किताबों को छाप देगा, ठीक है, प्रिंटिंग वगैरह सब अपनी तरफ से करेगा, आपसे अठन्नी रुपये नहीं लेगा। अच्छा, अब देखो उसने अब बुक्स वगैरह छाप दी, अब वो क्या करेगा, वो कहेगा देखो मैं सारा खर्चा अपनी तरफ से कर रहा हूँ, पब्लिश, पब्लिशर कह रहा है मैं सारा खर्चा अपनी तरफ से कर रहा हूँ, मैं क्या करूँगा, जो भी किताब आपको मतलब कि जो भी किताब बिकेगी मार्केट में उसका कुछ परसेंट मैं आपको दे दूंगा, ठीक है, हो सकता है दस परसेंट हो, हो सकता है पंद्रह परसेंट हो, जो वो दस से पंद्रह परसेंट ऑथर को मिल रहा है उसको हम रॉयल्टी कहते हैं। इतनी बात आई है नहीं है समझ? अच्छा, अब देखो इस ऑपरेटिंग सरप्लस का एक और नाम होता है, उसको सारे लिखेंगे, क्या होता है, लिखेंगे मेरे साथ, इनकम दिखेगा आपको, यहां लिख देता हूं, income from property and entrepreneurship, ठीक है। बोर्ड में तीन नंबर में क्वेश्चन आया था कि मुझे तीन कंपोनेंट बता दो income from property and entrepreneurship के, तो यही वो कंपोनेंट्स थे, ठीक है। कोई तीन बताने थे आपको एंड उनकी डेफिनेशन आपको लिखनी थी, तीन नंबर में आया था बोर्ड में। तो याद रखना ऑपरेटिंग सरप्लस को किसके नाम से जाना जाता है, income from property and entrepreneurship. ये जो पहली तीन चीजें हैं इसको हम कहते हैं इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी, इस चौथे वाले को कहते हैं इनकम फ्रॉम एंटरप्रेन्योरशिप। बात आई है नहीं है समझ? अच्छा, अगर मैं, अगर आपके पेपर में ऑपरेटिंग सरप्लस क्वेश्चन में ऑपरेटिंग सरप्लस दिया हुआ है तो आपको ये सारी चीजें भूल जाने की ऐसी कोई चीजें होती भी नहीं है, ठीक है। अगर पेपर में ऑपरेटिंग सरप्लस नहीं दिया हुआ है तो इन चारों को प्लस करके आप क्या निकाल लोगे, ऑपरेटिंग सरप्लस निकाल लोगे। अगर आपको अभी भी कुछ समझ नहीं आ रहा तो टेंशन मत लो, हम न्यूमेरिकल से समझ लेंगे। अच्छा, अब देखो भाई, प्रॉफिट के तीन कंपोनेंट होते हैं। पहला कंपोनेंट बिजनेस टैक्स, इसको एक और नाम से जाना जाता है कॉर्पोरेट टैक्स।
इसको एक और नाम से जाना जाता है क्या? प्रॉफिट टैक्स। तीनों में से कुछ भी बोल लो, एक ही बात है। बिजनेस टैक्स बोल लो, कॉर्पोरेट टैक्स बोल लो या प्रॉफिट टैक्स बोल लो। अच्छा, पहला कंपोनेंट हो गया। दूसरा कंपोनेंट होता है अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। क्या होता है? Undistributed profit. अच्छा सर, अगर आपने कोई चीज़ डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं करी, इसका मतलब सेव करी होगी, तो इसका एक और नाम क्या कह देते हैं? सेविंग ऑफ कॉर्पोरेट सेक्टर। क्या बोलते हैं? Saving of corporate sector. अच्छा, इसको एक और नाम से भी जाना जाता है, रिटेन्ड अर्निंग के नाम से। किसके नाम से? रिटेन अर्निंग के नाम से। इसको एक और नाम से जाना जाता है सर, रिजर्व एंड सरप्लस। आपने अपने अकाउंट्स में पढ़ा है रिजर्व एंड सरप्लस, ठीक है। ये चार नाम मैंने इसे लिखवा दे, पेपर में आपसे कुछ भी कि कोई भी नाम देके क्वेश्चन पूछ लेगा तो आपको पता होना चाहिए। थर्ड कंपोनेंट आपके पास क्या है? डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। अच्छा, इसको एक और नाम से जाना जाता है डिविडेंड के नाम से। किसके नाम से? डिविडेंड के नाम से। बहुत बढ़िया। तो प्रॉफिट के आपने तीन कंपोनेंट पढ़े, पहला प्रॉफिट टैक्स, बिजनेस टैक्स या कॉर्पोरेट टैक्स। दूसरा मिलकर बोलेंगे, सारे बोलेंगे क्या? सेविंग ऑफ कॉर्पोरेट सेक्टर बोलो, या क्या बोलो, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट बोलो, या रिटेन अर्निंग बोलो, या क्या बोलो, रिजर्व एंड सरप्लस बोलो। थर्ड वन क्या होता है? डिविडेंड होता है। डिविडेंड का एक और नाम क्या है? Distributed profit. यहां तक कोई बात आई है समझ? अगर देखो आपको मैं दोबारा बताता हूँ, ऑपरेटिंग सरप्लस दिया हुआ है तो इन सारी चीज़ों को भूल जाओगे, ठीक है। अच्छा, नहीं दिया तो आप रेंट को, रॉयल्टी को, इंटरेस्ट और प्रॉफिट को ऐड करके निकाल लोगे। अच्छा, अगर प्रॉफिट भी नहीं दिया हुआ है तो आप इन तीन चीज़ों को ऐड करके क्या निकाल लोगे? प्रॉफिट निकाल लोगे। बात है समझ? मैं दोबारा बोलता हूँ, अगर ये चार चीज़ें दी हुई हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर इन चारों चीज़ों में से भी प्रॉफिट नहीं दिया हुआ है तो इन तीन चीज़ों को ऐड कर कर आप प्रॉफिट निकाल लोगे। बात आई या नहीं है समझ? अच्छा, अब मेरे को थोड़ा सा और बताना है तुम्हें, थोड़ा सा इरेज करना पड़ेगा इसको, स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट ले लो एक बार ज़रा, इसका मैं इरेज करने वाला हूँ, ठीक है। स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा, ठीक है। आप थोड़ा सा इरेज करेंगे यहाँ पर। अच्छा देखो सर, ये जो प्रॉफिट होता है ना, ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स होता है। ये जो प्रॉफिट होता है ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स होता है। तो एक मेरे साथ चीज़ें लिखेंगे, अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में मैं ऐड कर दूं प्रॉफिट टैक्स, तो मेरे पास क्या आ जाएगा? प्रॉफिट आ जाएगा, ठीक है। मेरे पास क्या आ जाएगा? प्रॉफिट आ जाएगा। इसको लिख लेना, ठीक है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में प्रॉफिट टैक्स ऐड कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा? प्रॉफिट आ जाएगा। प्रॉफिट का मतलब ही प्रॉफिट बिफोर टैक्स होता है। मैं इसको समझा देता हूँ ये है क्या। मान लो आपका सौ रुपये का प्रॉफिट था, मान लो सौ रुपये का प्रॉफिट था, इस सौ रुपये पे आपका दस का टैक्स लग चुका है, तो अब कितना बचेगा आपके पास? नब्बे रुपये बचेगा। इस नब्बे को कहते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स।
इस सौ रुपये को कहते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स या प्रॉफिट कह दूं, ठीक है, और ये आपको पता है टैक्स होता है। आपसे पेपर में ये देगा नहीं, आपको प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पता होगा और प्रॉफिट टैक्स पता होगा, तो आप इस नब्बे रुपये में दस रुपये ऐड कर दोगे, आपके पास क्या आ जाएगा, प्रॉफिट आ जाएगा, दैट इज सौ, सौ रुपये आ जाएगा। बात आई है नहीं है समझ? अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। एक दो चीज़ें और लिखेंगे फिर आप you will be good to go to start with numericals. ठीक है, इसको मैं इरेज कर देता हूँ। अच्छा, मेरे साथ एक दो चीज़ें और लिखेंगे एंड देन आपके नोट्स हो जाएंगे तैयार, एंड देन हम क्या करेंगे, ताबड़तोड़ तरीके से बैटिंग करेंगे, numericals करेंगे national income के, और धड़ाधड़ आपके आंसर्स निकलेंगे। ठीक है, तो एक दो चीज़ें रह रही है, सिर्फ वो लिखते हैं। पहले लिखोगे आप employee, employee contributed in, contributed in social security scheme होगा तो उसको आपको नहीं लेना है, सिर्फ किसको लेते हैं, एम्प्लॉयर को लेते हैं। दूसरा लिखेंगे आपके पास इंटरेस्ट ऑन नेशनल डेट होगा या पब्लिक डेट होगा तो उसको हम नहीं लेंगे। ठीक है, क्योंकि जो लोन लिया गया है वो कंजप्शन एक्टिविटी के लिए लिया गया है। अगर कंजप्शन एक्टिविटी के लिए लोन लिया गया है उस पर आप इंटरेस्ट दे रहे हो तो उसको हम कंसिडर नहीं करते हैं। प्रोडक्शन एक्टिविटी के लिए आपने लोन लिया उस पर अगर आपको इंटरेस्ट पे कर रहे हो तो उसको हम लेते हैं। तो ये बेसिकली आपको क्या लिया जाता है, कंजप्शन एक्टिविटी के लिए लोन लिया जाता है, इसलिए हम इसको नहीं लेते हैं। ये दो चीज़ें आपके लिए रेडी हो गई होंगी, ये लिख ली होगी अपने नोट्स में। अब now it's the time to jump on national income numericals. ठीक है, आर यू एक्साइटेड? ठीक है, बिल्कुल basic से करेंगे एंड देन बिल्कुल हायर लेवल पर चले जाएंगे। ठीक है, स्वर्ग में पहुंच जाएंगे, इतने हायर लेवल पर चले जाएंगे, बहुत बढ़िया। ठीक है, तो numericals पर आते हैं अब। तो numericals आ, पे आ चुके हैं, बहुत ही बिल्कुल basic न्यूमेरिकल से स्टार्ट कर रहे हैं ताकि आपको एक बेटर अंडरस्टैंडिंग हो पाए, देन हायर लेवल पर जाएंगे आराम आराम से। ठीक है, देखो आपके पास सीओई मतलब कि कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज दे रखा है थाउजेंड, एमआई मतलब कि मिक्स्ड इनकम है दो सौ, ओएस मतलब ऑपरेटिंग सरप्लस आपके पास चार सौ। Now you have to calculate what NDPFC आपको निकालना है। ठीक है, तो बहुत आसान है, एनडीपीएफसी निकालने के लिए आपको क्या चाहिए होता है, आपने कहा COE plus mixed income plus operating surplus, इन तीनों को ऐड कर दे तो मेरे पास क्या आ जाता है, एनडीपीएफसी आ जाता है। मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा, ठीक है, अगर क्वेश्चन, क्वेश्चन में ही आपको, अगर आपको शॉर्ट फॉर्म दे रखी है तो आपको शॉर्ट फॉर्म ये यूज़ करनी है, ये वाली। ठीक है, अगर क्वेश्चन पेपर में आपको फुल फॉर्म दे रखी है तो आपको वही यूज़ करनी है, इस बात का याद रखना। ठीक है सर। अच्छा, सीओई आपके पास कितना है, वन थाउजेंड है, मिक्स्ड इनकम आपके पास कितना है, टू हंड्रेड है, एंड ऑपरेटिंग सरप्लस कितना आपके पास चार सौ है। एनडीपीएफसी, ठीक है, कितना आ जाएगा, बहुत टफ कैलकुलेशन है भाई, कैलकुलेटर चाहिए होगा इसके लिए, तो बहुत टफ है। कितना? हज़ार, चार सौ और दो सौ, सोलह सौ। सोलह सौ आपके पास क्या आ गया? N D P F C आ गया। इस बात का याद रखना कि जब तुम्हारे पास क्वेश्चन पेपर आएगा ना तो ऊपर यहाँ पर लिखा होता है कि जो वैल्यूज़ है वो लैक्स में है या करोड़्स में है। अगर करोड़्स में होंगी तो यहाँ पे आखिरी में करोड़ लगा देना, अगर भैया लाख में होंगी तो यहाँ पर नीचे क्या लगा देना, लाख लगा देना, यूनिट डाल देना कि करोड़ में है या किस में है, ठीक है, नहीं तो मार्क्स कट जाते आधा नंबर। तो एन डी पी एफ सी आपके पास कितना आ गया? सोलह सौ रुपये आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? सी ओ ई आपके पास गिवन है कितना? हज़ार रुपये, मिक्स्ड इनकम आपके पास चार सौ रुपये, रेंट है सौ रुपये एंड प्रॉफिट है दो सौ रुपये और इंटरेस्ट आपके पास हंड्रेड रुपीज़। आपको क्या निकालना है? एन डी पी एफ सी निकालना है। अच्छा, तो मेरे साथ बोलेंगे, सारे बोलेंगे, मिलकर बोलेंगे, ठीक है, जोर से बोलेंगे। और एन डी पी एफ सी निकलता कैसे है? जोर से बोलो। पहला क्या आएगा? सी ओ ई। अच्छा भाई सारे बोलो, फिर क्या आएगा? मिक्स्ड इनकम आएगा। मिलकर बोलो, फिर क्या आएगा? ऑपरेटिंग सरप्लस आएगा। अगर मैं इन तीनों को ऐड कर देता हूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा? N D P F C आ जाएगा। अच्छा, तो आपने कहा सी आपके पास कितना है? वन थाउजेंड है। आपने कहा मिक्स्ड इनकम आपके पास कितना है? फोर हंड्रेड है। क्या आपको कहीं भी क्वेश्चन में ऑपरेटिंग सरप्लस दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा है? मेरे को तो नहीं दिखाई दे रहा है, अगर आपको दिखाई दे रहा है तो मेरे को बताओ, आपको भी नहीं दिखाई दे रहा होगा। अच्छा, अब देखो इस ऑपरेटिंग सरप्लस को निकालने के लिए हम प्रेजेंटेशन अब मैं सिखा रहा हूँ, प्रेजेंट आपको कैसे करना है आपका आंसर, ठीक है। नीचे लिखेंगे नोट और लिखोगे ऑपरेटिंग सरप्लस कैसे निकलता है। आपको कि अरे बहुत आसान है, रेंट, रॉयल्टी, फिर इंटरेस्ट और फिर प्रॉफिट। बहुत बढ़िया, वाह मजा आ गया। रेंट कितना है? सौ रुपये है। रॉयल्टी कितना है आपके पास? कहाँ गया रॉयल्टी? आई नहीं, जीरो। इंटरेस्ट कितना है आपके पास? सौ रुपये है। एंड प्रॉफिट कितना आपके पास? दो सौ रुपये है। अगेन डिफिकल्ट कॉन्डंड्रम, ठीक है, टफ कैलकुलेशन है, बहुत ज़्यादा, बहुत टाइम लगेगा कैलकुलेट करने में। सौ, दो सौ, अरे चार सौ, बहुत बढ़िया, चार सौ है। तो आपने कहा यहाँ पे चार सौ डाल देंगे तो इज इक्वल टू में N D P F C, तो आप कहोगे सौ कितना आ गया? अट्ठारह सौ, आपका क्या आ गया? N D P F C आ गया, ठीक है। मुझे नहीं लगता कि आप में से किसी भी एक बच्चे को कोई डाउट होगा, ठीक है। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मेरे को बता देना, ठीक है। अगर कोई छोटा डाउट होगा तो मैं वहीं रिप्लाई कर दूंगा, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में उसको मैं कवर कर दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बिल्कुल ही बेसिक क्वेश्चन थे, अब थोड़ा सा लेवल बढ़ाते हैं, देन आराम आराम से ऊपर सीढ़ियाँ चढ़ते जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा लेवल मैंने अप कर दिया है, ठीक है। देखो सीओई सॉरी एम आई आपके पास वन थाउजेंड है, प्रॉफिट है थ्री हंड्रेड, रेंट है टू हंड्रेड, इंटरेस्ट आपके पास हंड्रेड, सीओई आपके पास दो हज़ार है, डिविडेंड आपके पास सौ। कैलकुलेट क्या करना है? अगेन एनडीपीएफसी कैलकुलेट करना है, तो ठीक है मेरे साथ लिखेंगे। एनडीपीएफसी निकलता कैसे है? अब कहोगे COE plus mixed income plus, हाँ जी, Operating surplus is equal to में N D P F C. बोला करो यार, तुम बोलते नहीं हो, बोलोगे तो याद होगा आपको, ठीक है, बोलोगे तो याद होगा। अगली क्लास में याद होने चाहिए, सुनूंगा तुम सभी से, ठीक है। तो सीओई आपके पास कितना है? 2000 है, बहुत बढ़िया। मिक्स्ड इनकम आपके पास कितना है? 1000 है। क्या ऑपरेटिंग सरप्लस है? क्या ऑपरेटिंग सरप्लस है? तो आप कहोगे नहीं है, तो आप लिखा लोगे, नोट डालोगे यहाँ पे, लिखोगे ऑपरेटिंग सरप्लस कैसे निकलता है? रेंट, फिर रॉयल्टी, फिर इंटरेस्ट, फिर प्रॉफिट। बहुत बढ़िया। रेंट कितना आपके पास? 200 रुपये। रॉयल्टी है नहीं है, जीरो। इंटरेस्ट कहाँ है? Interest hundred rupees. Profit, profit कहाँ है? 300। अब देखो यहाँ पर दिया हुआ है डिविडेंड, क्या डिविडेंड को लेंगे? नहीं लेंगे। डिविडेंड किसका पार्ट होता है? प्रॉफिट का पार्ट होता है। ऑलरेडी अगर हमें प्रॉफिट दिया हुआ है तो डिविडेंड थोड़ी लेंगे। पेरेंट्स मीटिंग में अगर ऑलरेडी पापा जा रखे हैं तो आपसे बात थोड़ी करेंगे, ठीक है। तो ठीक है, इसलिए हम डिविडेंड नहीं लेंगे, क्योंकि हमें डिविडेंड किसका पार्ट होता है? ये होता है प्रॉफिट का पार्ट। तो प्रॉफिट ऑलरेडी गिवन है, इसलिए डिविडेंड को नहीं लेना है। तो आप कहोगे 300, 400 और 600, तो आप कहोगे यहाँ पर 600, बहुत बढ़िया। N D P F C, N D P F C कितना आ जाएगा? बहुत tough calculation again now, 2000, 3000 and 3600 रुपया आपका क्या आ जाएगा? एन डी पी एफ सी आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 3600 आपका एन डी पी एफ सी होगा। बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है, बिल्कुल ही स्वाद आ रहे हैं बिल्कुल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, करेंगे, मेरे को करके बताओ। सीओई आपके पास 3000 है, मिक्स्ड इनकम आपके पास 1000 रुपये है, रेंट आपके पास 500 है, रॉयल्टी आपके पास 300 है, डिविडेंड आपके पास 200 है, नाउ अनडिस्ट्रीब्यूटेड आपके पास 100 रुपीज है। Now you have to calculate what NDPFC again, ठीक है। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो सबसे पहले हमें एनडीपीएफसी का फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो आप कहोगे अच्छा, तो आप लिखोगे कैसे निकलता है, तो आप कहोगे सीओई, सारे बोलेंगे, बोलना है आपको भी, क्या बोलेंगे? एमआई, ठीक है। फिर क्या बोलेंगे? ऑपरेटिंग सरप्लस, ठीक है, इज इक्वल टू में क्या आ जाएगा? एनडीपीएफसी आ जाएगा। पेपर में अगर आपके पास क्वेश्चन पेपर में सीओई पूरा लिखा है तो पूरा लिखेंगे, अगर ऐसे लिखा है तो ऐसे लिखेंगे, मैं आपको फिर बता रहा हूँ, ठीक है भाई। सीओई आपके पास कितना है? 3000 है। मिक्स्ड इनकम आपके पास कितना है? 1000 है। Now you do not have operating surplus, तो हम क्या करेंगे? ऑपरेटिंग सरप्लस कैलकुलेट कर देंगे। बहुत बढ़िया, आपने कहा बहुत बढ़िया। तो आप कहोगे ऑपरेटिंग सरप्लस नोट डाल के लिखेंगे भाई, नोट डाल के। ऑपरेटिंग सरप्लस कैसे निकलता है? रेंट, फिर रॉयल्टी, फिर इंटरेस्ट और फिर प्रॉफिट। बहुत बढ़िया, मजा आ गया, वाह।
मज़ा आ रहा है बिल्कुल। रेंट कितना है? फाइव हंड्रेड रुपीज़। प्रॉफिट नहीं, रॉयल्टी कितना है आपके पास? थ्री हंड्रेड रुपीज़। इंटरेस्ट तो है नहीं, ज़ीरो। प्रॉफिट, क्या प्रॉफिट आपको क्वेश्चन में गिवन है? प्रॉफिट तो गिवन है ही नहीं। तो आपको पता है प्रॉफिट के तीन कंपोनेंट होते थे, business tax, second one undistributed profit, third one ही क्या था? डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट था। डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट का नाम क्या था? डिविडेंड था। तो डिविडेंड बोल रखा है आपको। और यहाँ पर क्या है? अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, प्रॉफिट टैक्स आपको देने रखा, तो इन दोनों को ऐड करना है। दोनों को ऐड करूंगा तो कितना आ जाएगा? तीन सौ रुपये आ जाएगा। प्रॉफिट कितना आ जाएगा? तीन सौ रुपये आ जाएगा। तो आप कहोगे पाँच सौ, आठ सौ और ग्यारह सौ, पाँच सौ, आठ सौ और तीन सौ, ग्यारह सौ आ जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगर आप दिखाना चाहो तो एक और नोट डाल के दिखा सकते हो कि प्रॉफिट आपने ऐसे ऐसे कैलकुलेट करा, तो और अच्छी बात हो जाएगी। ठीक है, तो आपने कहा ग्यारह सौ आ गया, तो यहाँ पे ग्यारह सौ ऐड कर देंगे। अगेन बहुत ही ताबड़तोड़, ठीक है, बहुत ही टफ कैलकुलेशन है, जापान का बच्चा भी नहीं कर पाएगा इसको। ठीक है, जापान का बच्चा भी नहीं कर पाएगा, इतनी टफ कैलकुलेशन है। ठीक है, बट तुम दो सेकंडों में कर दोगे। तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार और एक सौ, कितना आ जाएगा? इक्यावन सौ आंसर आ जाएगा। बात आ रही है आपको? Five thousand one hundred is the answer, is the N D P F C. बहुत बढ़िया, वाह। ठीक है, समझ आई आपको? समझ आई क्या? किसी इस क्वेश्चन में आपको डाउट है कि प्रॉफिट कैसे निकला, ऑपरेटिंग सरप्लस कैसे निकला या एन डी पी एफ सी कैसे निकाला है? कोई डाउट नहीं होगा इसी बात पे लाइक करो वीडियो को, क्या कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करो ना। ठीक है भाई, कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। ठीक है, क्या है? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपको वन थाउजेंड दे रखा है, प्रॉफिट टैक्स आपको दो सौ दे रखा है, वेजेस एंड सैलरी आपको कितना दे रखा है? चार हज़ार दे रखा है। Employees contributed, employees contributed in social security scheme आपके पास वन थाउजेंड, रेंट आपके पास तीन सौ है, मिक्स्ड इनकम आपके पास कितनी है? चार सौ रुपया है। ठीक है, आपको अगेन क्या निकालना है? एन डी पी एफ सी निकालना है। तो भैया सारे बोलेंगे एन डी पी एफ सी कैसे निकलेगा? C O E plus mixed income plus operating surplus, तीनों को ऐड कर दो तो मेरे पास क्या निकलता है? एन डी पी एफ सी निकलता है। क्या आपके पास कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज दे रखा है? नहीं दे रखा, बट कुछ तो कंपोनेंट दे रखा है, क्या? वेजेस एंड सैलरी। अच्छा, दूसरा कंपोनेंट क्या होता है सीओई का? Employer contributed in social security scheme होता है, बट क्या यहाँ पर एम्प्लॉयर दिया है? नहीं, एम्प्लॉइज दिया है। अपने नोट्स में देखो मैंने लिखा था, अगर एम्प्लॉइज दिया होगा तो नहीं लेंगे, तो इसको नहीं लेना है। तो अपने पास बचा क्या? वेजेस एंड सैलरी बचा, तो उस केस में अपने पास सीओई क्या हो जाएगा? वेज एंड सैलरी ही होगा। तो आपको कितना है? चार हज़ार रुपये हो जाएगा। बात आई या नहीं है समझ? सीओई के आपके पास तीन कंपोनेंट थे, ठीक है। पहला क्या था? वेजेस एंड सैलरी, दूसरा क्या था? Employer contributed in social security scheme, third one क्या था? Wages and salary in kind. तो वो तो इन काइंड वाला तो दे नहीं रखा है इसमें कहीं, तो आपके पास बचे कौन कौन से? Wages and salary and second was employer contributed. यहाँ पर क्या दे रखा है आपके पास? एम्प्लॉयर नहीं दे रखा, एम्प्लॉय दे रखा है, तो उसको नहीं लेंगे। तो बचा आपके पास क्या? वेजेस एंड सैलरी चार हज़ार, तो चार हज़ार ही क्या हो जाएगा? सीओई हो जाएगा। मिक्स्ड इनकम आपके पास कितनी है? चार सौ।
क्या ऑपरेटिंग सरप्लस दे रखा है? नहीं दे रखा, निकालेंगे। कैसे निकलेगा operating surplus? Rent, royalty, interest और प्रॉफिट। रेंट आपके पास कितना है? तीन सौ रुपये। रेंट कितना है? तीन सौ। रॉयल्टी नहीं है जीरो, इंटरेस्ट नहीं है जीरो, ठीक है। प्रॉफिट, प्रॉफिट कैसे निकलेगा? मैंने आपको बताया था प्रॉफिट निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। देखो क्या करना पड़ेगा। प्रॉफिट निकालने के मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में क्या ऐड कर दो, प्रॉफिट टैक्स ऐड कर दो, तो आपके पास क्या निकल जाएगा, प्रॉफिट निकल जाएगा। तो आपने कहा ठीक है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आपके पास वन थाउजेंड रुपीज़ है, प्रॉफिट टैक्स आपके पास कितना है, दो सौ रुपया है, तो आप कह दोगे प्रॉफिट कितना निकल गया, बारह सौ रुपया निकल गया। तो यहाँ पे बारह सौ ऐड करो तो आपके पास ऑपरेटिंग सरप्लस कितना निकल जाएगा, पंद्रह सौ निकल जाएगा। पंद्रह सौ यहाँ पर जोड़ो तो कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार पाँच सौ। और एन डी पी एफ सी, तो एन डी पी एफ सी आपके पास कितना निकल जाएगा भाई, चार हज़ार, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार पाँच सौ और पाँच हज़ार नौ सौ। क्या आपको बात आई समझ? मैं दोबारा समझाता हूँ। आपके पास ऑपरेटिंग सरप्लस नहीं था, ऑपरेटिंग सरप्लस निकालने के लिए इन चारों को प्लस करना पड़ता है, तो आपने कहा रॉयल्टी थी नहीं, इंटरेस्ट नहीं, नहीं तो प्रॉफिट, प्रॉफिट में आपको देनी रखा था डायरेक्टली, तो आपको निकालना पड़ेगा। प्रॉफिट कैसे निकलता है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में क्या जोड़ दूँ, प्रॉफिट टैक्स जोड़ दूँ, हज़ार प्लस दो सौ कितना हो गया, बारह सौ हो गया। तो यहाँ पे वैल्यू चिपका दी प्रॉफिट की। इन सबको ऐड करने के बाद मेरे पास ऑपरेटिंग सरप्लस कितना आ गया, पंद्रह सौ रुपये आ गया। पंद्रह सौ को यहाँ पे लिख दिया, उसके हिसाब से मेरा एन डी पी एफ सी कितना आ गया, पाँच हज़ार नौ सौ रुपये आ गया। ठीक है, आज की वीडियो में यहीं तक रखते हैं। अगली वीडियो में जो भी आपकी टाइप बची है, अभी तो जस्ट स्टार्टिंग था, कुछ ऐसा खास कराया नहीं है, ठीक है। मेन क्वेश्चन अगली वीडियो से स्टार्ट होंगे, तो ठीक है, उसको ज़रूर देखना है आपको। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ प्लीज़ शेयर कर देना, ठीक है। और मुझे बताओ अगर आपको कोई डाउट है तो वो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। अगर आपको समझ में आ चुका है तो बढ़िया से कमेंट छोड़ के जाना, ठीक है। Till then take care, good bye.